अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कुछ ज़रूरी और इम्पोर्टेंट जानकारी बताएंगे जिसके बारे में आप सभी लोग को जानकारी होना बेहद ज़रूरी। मतलब यही है कि अगर आप सऊदी अरब का कंपनी का वीज़ा लेना चाहते हो तो आपको वीज़ा कैसे मिलेगा और आपको इसके लिए कहां कहां पर ट्राई करना चाहिए, कैसे आपको पूरी तरह से अच्छा वीज़ा मिलेगा और भी इससे रिलेटेड जानकारी है, वो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरब का कंपनी का वीज़ा लेना चाहते हो तो आपको कुछ वेरिफिकेशन करना बेहद ज़रूरी है कि आपकी कंपनी जेन्युइन है या फ्रॉड है, क्योंकि काफ़ी लोगों के साथ में कुछ इस तरह से होता है कि उनको सिर्फ मेडिकल करवाया जाता है, बाकी पैसा ले लिया जाता है। फिर वहाँ पर जो भी लोग इस तरह का मेडिकल करवाते हैं वो गायब हो जाते हैं, मिलते ही नहीं है पैसा पूरी तरह से। कुछ लोगों का पचास हज़ार, एक लाख इस तरह से ले लेते हैं। तो वहाँ पर आपको गलती नहीं करना है। जब भी आप विदेश जाना है आपको जितना काम हो उतना ही पैसा देना है। मतलब अगर मेडिकल होता है तो आप खुद जमा करें, बोले कि हम खुद जमा करेंगे, और बाकी जो भी पेमेंट बचेगा, मतलब जैसे ही टिकट के पहले जो स्टार्टिंग काम होगा पूरा पेमेंट आपको हम दे देंगे। मतलब यही है कि जितना जितना काम होता जाए उतना उतना आप पैसा दें, जैसे ही टिकट हो फुल आपको पेमेंट कर देना है। इस तरह से बात करना है। अगर एग्री नहीं होता है तो आपको पूरी तरह से वीज़ा नहीं लेना है। और काफ़ी लोग इस तरह से वीज़ा भी लेते हैं, लेकिन वहां पर भी आपको गलती नहीं करना है। आपको इंटरव्यू के थ्रू ही अपना वीज़ा निकलवाना है। मतलब इंटरव्यू आप दें, उसके बाद में बात करें क्लियर, या कोई दूसरे से बात करवाएं जिसको अरबी मालूम है, फिर आप वीज़ा लें। वहाँ पर आपका कम से कम खर्चा लगेगा लगभग पचास साठ हज़ार सत्तर हज़ार। लेकिन अगर आप जो है फ्रेशर जाते हो, वीज़ा लेकर जाते हो, तो वहाँ पर ज़्यादा खर्चा आने वाला है, इसलिए इस बात का ध्यान रखना है। इसके अलावा दिल्ली, बॉम्बे, कोलकाता या हैदराबाद, मतलब इंडिया के अंदर भी कई जगहों पर वीज़ा मिलता है। इसी तरह से अगर आप बाकी किसी भी कंट्री में हो तो वहाँ पर जो मेन सिटी है वहाँ से आपको वीज़ा मिलेगा, एजेंट के थ्रू मिलेगा। लेकिन एजेंट कई फ्रॉड होते हैं, आपको डायरेक्ट एजेंसी जाना है, वहाँ से ही आपको वीज़ा लेना है। और अगर जेन्युइन है तो कोई आपको दिक्कत नहीं है, पहले बात कर लेना है, पुराना कोई गया है नहीं गया है ये ज़रूर क्लियर कर लें। अगर वीज़ा दे रहा है तो कंपनी से आप मेल एक बार ज़रूर करवाएं। बाकी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करें। दोस्तों कंपनी का वीज़ा लेने के लिए सबसे पहला और अच्छा रास्ता है कि आपका वहां पर कोई हो और उससे आप बोलें कि वहां पर हमें कोई वीज़ा चाहिए, तो आपको आसानी से मिल जाएगा। लेकिन अगर वो बोलता है कि काम अच्छा नहीं है तो आप कतई ना जाएँ। आप जो है दूसरे से ये बात करें कि हमें वीज़ा चाहिए कंपनी का और अच्छा वीज़ा चाहिए, लेकिन उसके पहले आपको ये क्लियर कर लेना है कि हमको ये काम आता है। अगर काम नहीं आता है तो आप गल्फ़ खाड़ी कंट्री में अभी ना जाएं, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जैसे चेकिंग हो रही है, प्रमाण पत्र बनवाए जा रहे हैं। जिन लोगों को काम मालूम है उनको रखा जाएगा, बाकी लोगों को पूरी तरह से वहाँ पर निकाल दिया जाएगा, उनके देश भेज दिया जाएगा। तो इस तरह की गलती आपको नहीं करना है, आपको काम पहले अपने देश में सीख लेना है, फिर आपको जाना है। अब यहाँ पर वीज़ा के लिए आपको तीन चार ऑप्शन होते हैं, जैसे कि काफ़ी लोग यूट्यूब पर देखते हैं।